Hello everyone, welcome back to my channel parenting and education. आज के वीडियो में हम बात करेंगे कि अगर आपका RTE का form reject होता है तो आपको क्या करना चाहिए, आपके पास next option क्या होना चाहिए। इस टॉपिक पर आज हम डिटेल में बात करेंगे। उससे पहले मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कीजिए। इससे मेरे आने वाले RTE से रिलेटेड वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाएगी। चलो तो आज का वीडियो शुरू करते हैं। इस साल अगर हम RTE के एडमिशन के एनालिसिस करें तो जो भी बच्चों का नाम कंफर्म लिस्ट में आया है उनमें से 50% के पेरेंट्स का form रेजेक्ट हुआ है और रिजेक्ट होने के बहुत से कारण हैं। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि कौन-कौन से कारणों से, कौन-कौन से रीजन से RTE का form रेजेक्ट हुआ है। सबसे पहले नंबर, सबसे पहले number one, number one reason ये है इनप्रॉपर डॉक्यूमेंटेशन। इस साल RTE में लगने वाले डॉक्यूमेंट्स थे Aadhaar card, birth certificate, caste certificate, income certificate और एड्रेस प्रूफ। इस बार क्या हुआ है, बहुत से बच्चों का आधार कार्ड पर कुछ अलग नाम है और जब उन्होंने RTE का form भरा है तो वहाँ पर कुछ अलग नाम डाला है, इसलिए बहुत से प्रॉब्लम होकर उनका form रेजेक्ट हुआ है। बहुत से बच्चे जो, अ, RTE का जो गाइडलाइन है, जो एज क्राइटेरिया है, उसमें नहीं आ रहे थे, कम एज क्राइटेरिया कम हो रहा था या, या ज़्यादा हो रहा था, इसलिए भी उनका RTE का form रेजेक्ट हुआ है। तीसरा रीज़न है जो कास्ट सर्टिफिकेट है। इस बार क्या हुआ है, जो कास्ट सर्टिफिकेट चाहिए, जो लोग रिजर्व कैटेगरी में है उनको कास्ट सर्टिफिकेट चाहिए, लेकिन बहुत से पेरेंट्स ने कास्ट सर्टिफिकेट सबमिट नहीं किया है, उनके पास कास्ट सर्टिफिकेट नहीं है, इसकी वजह से भी उनका form रेजेक्ट हुआ है। फोर्थ रीज़न है इनकम सर्टिफिकेट। इनकम सर्टिफिकेट जिन लोगों को चाहिए था, जो लोग ओपन कैटेगरी है और जिनकी इनकम 1 लाख से कम है, उन्हीं लोगों को RTE को form भर सकते हैं। लेकिन इस बार क्या हुआ है, बहुत से ओपन कैटेगरी वालों ने form भरा है लेकिन उनकी इनकम ज़्यादा हो रही थी, इसकी वजह से भी उनका form रेजेक्ट हुआ है। नेक्स्ट इज एड्रेस प्रूफ। ये एड्रेस जो प्रूफ है ये बहुत इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है और RTE की जो नोटिफिकेशन है वहाँ पे लिखा है कि आपका जो एड्रेस है वो स्कूल के आसपास चाहिए या, या आपका करंट एड्रेस आप जिस स्कूल में एडमिशन ले रहे हो उसके आसपास चाहिए। लेकिन बहुत से पेरेंट्स ने क्या किया, वो रहते कहीं थे और उसने जब RTE का form भरा तो एड्रेस कुछ अलग डाला है, इसके वजह से भी उनका form रेजेक्ट हुआ है। और बहुत से पेरेंट्स का स्कूल डिस्टेंस की वजह से भी RTE का form रेजेक्ट हुआ है। RTI के नोटिफिकेशन में लिखा है कि जो कुछ भी आप RTE के form में स्कूल फिल कर रहे हो वो स्कूल का डिस्टेंस 3 किलोमीटर या उससे कम चाहिए था, लेकिन बहुत से पेरेंट्स ने दूर दूर के स्कूल के नाम डाले और उनका एडमिशन कंफर्म भी हुआ, लेकिन जब वो डॉक्यूमेंट, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए गए तब उनका form रेजेक्ट हुआ। तो ये तो कुछ रीज़न थे जिनकी वजह से पेरेंट का form रेजेक्ट हुआ है। और मुझसे बहुत और मुझे बहुत से कमेंट्स आते हैं कि मैडम हमारे form इस बार रिजेक्ट हुआ है तो क्या हम अगले साल, अ, एडमिशन ले सकते हैं, क्या हम अड-, क्या हम अगले साल RTE का form भर सकते हैं। तो इस पर मैं एक अभी बात करूंगी कि अगर आपके बच्चे का RTE का form रेजेक्ट होता है तो आपको क्या करना चाहिए और आपके क्या ऑप्शन है और आपके पास क्या-क्या ऑप्शन है।
Number one, try for next year. Don't worry, अगर इस साल आपका form reject हुआ है तो आपको एनालाइज करना है कि किस गलती की वजह से कौन से डॉक्यूमेंट अपने प्रॉपर सबमिट नहीं किए, उसकी वजह से आपका form reject हुआ है। तो आपको क्या करना है, वो गलती को रिपीट नहीं करना है। अगर आप नेक्स्ट नेक्स्ट ईयर के लिए ट्राई कर रहे हो तो आपके पास सभी डॉक्यूमेंट प्रॉपर चाहिए, जो कुछ भी RTE की गाइडलाइन है, जो कुछ भी RTE की नोटिफिकेशन है, उनके अकॉर्डिंग ही आपको आपके डॉक्यूमेंट अभी से रेडी करना है। अगर आपको इनकम सर्टिफिकेट निकालना है तो करंट ईयर का निकालना है। अगर आपको कास्ट सर्टिफिकेट अभी तक अपने बच्चों का कास्ट सर्टिफिकेट नहीं बनाया तो जाके पहले कास्ट सर्टिफिकेट बनवाइए। अगर आधार कार्ड नहीं बनवाया है, अगर कोई भी गलती जिसकी जिस भी गलती की वजह से आपका बच्चे का form reject हुआ है, वो गलती आपको रिपीट नहीं करनी है। आपको सारे एनालाइज करके अच्छे से आपके डॉक्यूमेंट रेडी करना है और आपको नेक्स्ट ईयर के लिए ट्राई करना है। And next option, try for other school. देखो RTE जो है वो RTE एक लॉटरी सिस्टम है, आपको टोटली RTE पर डिपेंड नहीं रहना है क्योंकि एक लॉटरी सिस्टम एडमिशन होती है। मे बी आपका बच्चे का नंबर लग भी सकता है और आपके बच्चे का नंबर नहीं भी लग सकता है, लेकिन आपको टोटल इस पर डिपेंड नहीं रहना है, आपको अदर स्कूल के लिए भी ट्राई करना है। अगर आप कहेंगे कि इस बार हमारा बच्चे का एडमिशन कंफर्म हुआ है लेकिन form reject हुआ इसलिए हमारा एडमिशन नहीं हुई, हम नेक्स्ट ईयर ट्राई करेंगे और नेक्स्ट ईयर हमारे बच्चों का नंबर लग जाएगा, ऐसा नहीं होता है। लॉटरी में क्या होता है, पॉसिबिलिटी होती है और पॉसिबिलिटी नहीं भी होती है। तो आपको क्या करना है कि आप जिस भी एरिया में रहते हो वहाँ से अच्छे से अच्छी स्कूल को आपको सिलेक्ट करना है, वहाँ का फीस स्ट्रक्चर, वहाँ की एडमिशन प्रोसेस क्या है, आपको इसके बारे में भी स्टडी करना है। RTE का form भी भरना है, लेकिन आपको RTE पर टोटल डिपेंड नहीं रहना है। RTE के अलावा भी आपको बाकी स्कूल का स्टडी करना है, बाकी स्कूल सिलेक्ट करना है। और अगर rte में आपका form का बच्चा, अगर rte में आपके बच्चों का नंबर नहीं लगता है तो आपको अदर स्कूल के लिए भी ट्राई करना है। सो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हमने डिटेल में बात किया है कि आपके बच्चे का अगर rte me number नहीं लगता है तो आपके पास क्या क्या ऑप्शन होना चाहिए, और आपके बच्चे का नंबर rte में रिजेक्ट हुआ है तो उसके पीछे क्या रीजन क्या क्या है। उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरा आज का वीडियो थोड़ा सा हेल्पफुल रहा है, इंफॉर्मेटिव लगा है। अगर अच्छा लगा है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करके बेल आइकन को हिट कीजिए, इससे मेरे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाएगी। और फ्रेंड्स, मैंने Parenting पर बहुत अच्छे अच्छे वीडियो बनाए हैं, आप प्लीज़ प्लेलिस्ट में जाके सारे वीडियो को ज़रूर देखिए। फिर मिलती हूँ एक नए इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ। Bye, take care.